Hello friends, welcome back to another new video. तो इस वीडियो में गाइस मैं बात करने वाला हूँ Ramdeobaba college of engineering and management इस कॉलेज के बारे में। एंड इस वीडियो में गाइस मैं आपको इस कॉलेज की सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो देने वाला हूँ, जैसे कट ऑफ कितना जाता है, फीस स्ट्रक्चर क्या है, फिर प्लेसमेंट कितना होता है, क्या हाईएस्ट पैकेज जाता है, हॉस्टल फैसिलिटी है नहीं है, और भी बहुत सारी चीज़ें। तो वीडियो पूरा एंड तक देखते रहिए। एंड अगर आप इस चैनल पर न्यू हो गई तो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए ताकि आपको कॉलेज एंड एडमिशन प्रोसेस से रिलेटेड सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो मिलती रहे। चलिए गाइस बात करते हैं इस कॉलेज के बारे में डिटेल में। तो ओवरव्यू अगर देखा जाए कि इस तो कॉलेज स्टैब्लिश हुआ था 1984 में, तो अच्छा खासा पुराना कॉलेज है। लोकेशन देखा जाएगा इस तो गिट्टी खदान काटोल रोड नागपुर में जो कॉलेज है वो आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आप नागपुर में रहते हो तो ज़रूर इस कॉलेज का जो नाम है वो सुना होगा। इंस्टीट्यूट टाइप है गाइस इस कॉलेज का प्राइवेट, बट कॉलेज जो है वो ऑटोनॉमस है, जो कि एक बहुत बढ़िया बात है। एफिलिएटेड है गाइस नागपुर यूनिवर्सिटी के साथ। एंड अगर इंस्टीट्यूट कोड देखें तो वो है गाइस 4115, ठीक है। कनेक्टिविटी की बात की जाए गाइस तो जो एयरपोर्ट है वो 12 किलोमीटर के आसपास देखने को मिल जाएगा। रेलवे स्टेशन पास ही, अगर आप नागपुर के बाहर से डिस्ट्रिक्ट से आते हो तो इजीली ट्रैवल वगैरह कर पाओगे, ऐसा प्रॉब्लम नहीं आएगा। बस स्टैंड भी काफ़ी पास है तो ट्रैवलिंग का कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। अगर आप नागपुर में भी रहते हो तो बसेस वगैरह भी चलती है, तो ऐसा ट्रैवलिंग का जो है वो आपको प्रॉब्लम नहीं आने वाला है इस कॉलेज के लिए अगर आप यहाँ पे एडमिशन लेते हो तो। वही मोड ऑफ एडमिशन की बात की जाएगा इस तो यहाँ पे सीईटी का जो स्कोर है वो एक्सेप्ट किया जाता है, वही जेईई का भी जो स्कोर है वो एक्सेप्ट किया जाता है। एंड एडमिशन जो है गाइस वो MHT-CET की काउंसलिंग के थ्रू जो है वो यहाँ पे होती है। तो जब भी एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट होगी तो मैं आपको एडमिशन से रिलेटेड भी सारे जो अपडेट्स है वो ज़रूर दूंगा। फीस स्ट्रक्चर देखा जाएगा इस कॉलेज का तो फर्स्ट ईयर का जो फीस है ओपन कैटेगरी का वो है guys one lakh sixty five thousand five hundred rupees. अगर आप कैटेगरी से बिलोंग करते हो गाइस तो फिर आपको स्कॉलरशिप वगैरह मिलके आपका ओवरऑल जो फीस है वो कम हो सकता है। बट माइनॉरिटी कॉलेज है गाइस तो यहाँ पे आपको जो कट ऑफ्स है वो सारे ओपन वाले ही जो है वो देखने को मिल जाएंगे। कैटेगरी वाइज यहाँ पे आपको जो कट ऑफ्स है वो देखने को नहीं मिलेंगे। वही माइनॉरिटी का भी फीस स्ट्रक्चर आप जो है वो देख सकते हो। बट अगर आप कैटेगरी से हो तो स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करके फिर आपका जो फीस है वो कम हो जाएगा। ओपन से रहोगे तो गाइस आपका जो फीस है वो कुछ इतना जाएगा, ठीक है। एंड ओबीसी वगैरह की बात की जाए तो अगर one sixty one lakh sixty five है तो ऑलमोस्ट अगर स्कॉलरशिप वगैरह मिला दिया जाए तो 91 लाख के आसपास जो है वो जनरली जाता है, ठीक है। मतलब अप्रॉक्स बता रहा हूँ, जब आप अप्लाई करोगे स्कॉलरशिप के लिए तब आपको डिटेल में जो है वो समझ में आ जाएगा, ठीक है। स्कॉलरशिप का भी अगर अपडेट चाहिए होगा तो ज़रूर बताना, उससे रिलेटेड मैं जो वीडियोज़ है वो बनाऊंगा। अगर आप ओपन कैटेगरी से हो एंड यहाँ पे एडमिशन लेते हो तो ओवरऑल गाइस जो साढ़े छः लाख के आसपास जो कॉस्टिंग है चार साल की वो आपको यहाँ पर आ सकती है, ठीक है। तो फीस अच्छा खासा है, प्राइवेट कॉलेज का फीस जो है वो ज़्यादा ही रहता है, ठीक है। स्ट्रीम्स की बात करेगा इस तो यहाँ पे आपको बहुत सारी जो ब्रांचेस है वो मिल जाएगी, बहुत सारी मतलब बहुत सारे ऑप्शंस। सिविल इंजीनियरिंग है गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हो 60 का इंटेक है। कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग है जो कि बहुत बढ़िया ब्रांच है यहाँ की, एंड 180 का इंटेक है, ठीक है।
IT देख सकते हो सिक्सटी का इंटेक है, इलेक्ट्रिकल का थर्टी का इंटेक है, E N T C one twenty का इंटेक है, फिर बायोमेडिकल थर्टी इंटेक, मैकेनिकल देख सकते हो सिक्सटी, फिर E N electronics and computer science यहाँ पे है, फिर यहाँ पे computer science and engineering cyber security है, फिर है computer science and engineering A I and machine learning जिसका वन एटी का इंटेक है, एंड फिर computer science and engineering data science इसका वन ट्वेंटी का इंटेक है। तो ओवरऑल कंप्यूटर से रिलेटेड काफ़ी सारी जो ब्रांचेस है वो यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। एंड नागपुर का कोई भी कॉलेज देखोगे तो ये ट्रेंड देखने को मिलेगा। कंप्यूटर की ब्रांचेस में बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पे आपको जो है वो देखने को मिल जाएंगे। तो कौन से के लिए जाना चाहिए, तो जो बेस्ट लगती है गाइस मुझे ब्रांच ये मुझे लगती है कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग, तो इसको आप प्रेफरेंस पहले दे सकते हो फिर बाकी को दे सकते हो। एंड इसी का जो कट ऑफ है गाइस वो आपको मैक्सिमम इस कॉलेज में जो है वो देखने को मिल जाएगा। बाकी आप यहाँ पे देख सकते हो इतनी ब्रांचेस हैं एंड ऑलमोस्ट जो इंटेक है वो हज़ार के ऊपर जो है वो देखने को मिल जाता है हमें इस कॉलेज का, ठीक है। अगर कट ऑफ्स की बात की जाएगा तो यहाँ पे आपको समझ में आएगा कि ओवरऑल जो कट ऑफ है वो कितना जाता है। One of the best college का माना जाता है नागपुर में, ठीक है। सिविल इंजीनियर का आप देख सकते हो 74 परसेंटेज के आसपास जो कट ऑफ है वो जाता है। अगर आप देखते हो गाइस तो ट्रेंड इंजीनियरिंग में पहले जो कोर ब्रांचेस थी जैसे सिविल हो गई, मैकेनिकल हो गई, उनका जो कट ऑफ है वो काफ़ी हाई रहता था। बट अभी जैसे सी एस वाला ये ट्रेंड आया है, इसमें सी एस में ही मैक्सिमम लोग जाना चाहते हैं, तो उसकी वजह से सिविल हो गया या फिर इलेक्ट्रिकल हो गया या फिर मैकेनिकल हो गया, इनका जो कट ऑफ है वो भी काफ़ी कम हो रहा है। सिविल का देख सकते हो कि बहुत बढ़िया कॉलेज है, 74 पे आपको जो कॉलेज है वो मिल जाएगा। कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग देख सकते हो गाइस 97.67 कट ऑफ है, ठीक है, बहुत हाई कट ऑफ है। एंड रैंक भी देख सकते हो 4000 के आसपास जाता है, ठीक है। तो कंप्यूटर का जो कट ऑफ है वो इस कॉलेज में हाई रहेगा। IT का भी आप देख सकते हो 97.22 कट ऑफ देखने को मिल रहा है। इलेक्ट्रिकल का भी जो कट ऑफ है वो अच्छा खासा है, यहाँ पे 88 के आसपास परसेंटाइल है। ENTC का भी अच्छा कट ऑफ है, ये भी ब्रांच ले सकते हो, प्लेसमेंट्स के लिए भी अच्छी रहेगी। बायोमेडिकल कम कट ऑफ है, मैकेनिकल का भी 84 के आसपास कट ऑफ है। मतलब नागपुर में अगर सबसे ज़्यादा कट ऑफ आपको देखने को मिलेगा तो एक गवर्नमेंट कॉलेज नागपुर जो है वहाँ पे देखने को मिलेगा, या फिर ये जो रामदेव बाबा कॉलेज है यहाँ पे आपको हाई कट ऑफ जो है वो देखने को मिलेगा। फिर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कंप्यूटर साइंस इसका भी 90 के आसपास है। साइबर सिक्योरिटी 95 है। C S C in A I and M L ये भी बहुत बढ़िया ऑप्शन है, 96 जाता है cut off. And C S C in data science ये भी अच्छा ऑप्शन है, इसका भी 96 के आसपास कट ऑफ जो है वो जाता है। तो जो भी कंप्यूटर से रिलेटेड ब्रांच है 95 के आसपास कट ऑफ देखने को मिलेगा, एंड जो कंप्यूटर से रिलेटेड नहीं है उनका फिर कट ऑफ जो है वो नीचे जाता है। डिटेल में कट ऑफ देखने के लिए अगर मतलब देखना वगैरह होगा तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे मैं डाल दूंगा, बस वहाँ पे मुझे बताना कि कौन से चाहिए। अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में जो कि है प्लेसमेंट्स, ठीक है। प्लेसमेंट्स गाइज इस कॉलेज के जो है वो ओवरऑल मुझे तो काफ़ी अच्छे लगते हैं। टोटल ऑफर्स जो अपडेटेड इन्फॉर्मेशन है इनके वेबसाइट पे, तो इसमें बताया टोटल ऑफर्स इतने आए थे। हाईएस्ट पैकेज जो है वो 48 LPA का गया था बाय फाइव Five Tran and twenty eight L P A by J P Morgan जो कि बहुत सही कंपनी है। फिर twenty seven L P A by Juspay, twenty two L P A by Nutanix, twenty two L P A by V M ware, फिर seventeen point zero five Josh technology and ऐसे बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी कंपनीज आए होंगे, ठीक है। सिलेक्शन आप देख सकते हो, मास रिक्रूटर्स भी यहाँ पे आते हैं, जैसे कैपजेमिनी हो गया three twenty five selections, Cognizant हो गया two hundred and twenty two, two hundred and fourteen Accenture, फिर एल टी आई का आप देख सकते हो, फिर one fifty four in T C S, fifty in D X, ठीक है। तो यहाँ पे मास रिक्रूटर्स भी आते हैं एंड हायर पैकेज वाली जो कंपनीज है वो भी आती है, ठीक है। तो अगर आप में टैलेंट है तो बड़ा पैकेज जो है वो यहाँ पे आप ज़रूर फोड़ सकते हो। एंड बाकी एवरेज जो आगे जो कंपनीज़ है जिनका पैकेज पाँच लाख, साढ़े पाँच लाख, छः लाख के आसपास, वो सारी कंपनीज़ भी जो है वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। Highest stipend is one lakh rupees per month by CRED, ऐसा हाईएस्ट स्टाइपेंड भी मिला था किसी स्टूडेंट को। फिर यहाँ पे कुछ एवरेज पैकेजेस जो है वो दिए हुए हैं। तो यहाँ पे इन्होंने बहुत दिमाग लगाया कि C S E I T का अलग एवरेज पैकेज दिया है, फिर यहाँ पे सर्किट ब्रांचेस का अलग पैकेज दिया है, फिर कोर ब्रांचेस का अलग एवरेज पैकेज दिया है, ठीक है। अगर पूरा सभी ब्रांचेस का एवरेज पैकेज निकालेंगे तो एवरेज पैकेज कम जाता है, ठीक है। तो इन्होंने मतलब कुछ स्पेसिफिक ब्रांच के एवरेज पैकेज यहाँ पे बताया, जैसे C S C and I T का देखते हैं तो nine point eight L P A दिखाया है एवरेज, फिर सर्किट ब्रांचेस का सिक्स पॉइंट टू दिखाया है एंड कोर ब्रांचेस का यहाँ पे फाइव पॉइंट सेवन एल पी दिखाया है, ठीक है। अभी की अगर प्लेसमेंट्स की बात करते गए, चाहे कोई भी कॉलेज आप देख लो, वहाँ पे सी एस आई टी से रिलेटेड जो ब्रांचेस है उसमें आपको जो प्लेसमेंट है वो भर भर के देखने को मिलेगा, चाहे कोई भी कॉलेज हो, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगी। एंड नाइन्टी थ्री कंपनीज यहाँ पे जो है वो विजिट हुई थी। एंड अगर ट्वेंटी टू ट्वेंटी वन बैच का यहाँ पे और इन्फॉर्मेशन दी थी तो मैंने वो भी डाल दी यहाँ पे। आप देख सकते हो कि टू फोर्टी सिक्स ऑफर आए थे five L P A, twenty nine offers आए थे टेन एल पी ए वाले, फिर फिफ्टीन ऑफर्स आए थे फिफ्टीन एल पी ए वाले एंड ट्वेंटी सिक्स ऑफर आए थे बीस लाख के ऊपर वाले, ठीक है। तो यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन दी हुई है, साथ ही में इनके वेबसाइट पे भी और भी डिटेल में इन्फॉर्मेशन दी हुई है, जो कि बहुत अच्छी बात है। देखो कोई भी कॉलेज में अगर प्लेसमेंट होता है अच्छा तो वो ज़रूर शो करता है अपने वेबसाइट पे, ठीक है। क्योंकि अगर प्लेसमेंट अच्छा हो रहा है कॉलेज में तो जब शो करेंगे तभी स्टूडेंट और अट्रैक्ट होते हैं, ठीक है। जिस कॉलेज में प्लेसमेंट नहीं होता है वो फिर शो नहीं करता है, वो कुछ अलग ही ढंग से शो करता है, ठीक है। तो जहाँ पे प्लेसमेंट होता है वो ज़रूर पूरे नंबर्स डाल देता है ताकि स्टूडेंट्स को भी पता चल जाए, ठीक है। तो यहाँ पे सारे नंबर्स वगैरह देखने को मिल जाएंगे, ज़रूर आप इनकी वेबसाइट जो है वो चेक कर सकते हो। हॉस्टल फैसिलिटीज़ की बात की जाएगा इस तो इस कॉलेज में आपको जो हॉस्टल्स है वो मिल जाएंगे। हॉस्टल की जो कॉस्टिंग है, जो फीस है वो आप यहाँ पे देख सकते हो। There is a provision to accommodate one forty first year students in boys hostel while thirty six students could be allowed to stay in girls hostel, ठीक है। तो वन फोर्टी स्टूडेंट्स फर्स्ट ईयर के जो है वो हॉस्टल में अलॉट किए जाते हैं एंड थर्टी सिक्स गर्ल्स, ठीक है, यहाँ पे दिया हुआ है इनके वेबसाइट पे। वही फीस स्ट्रक्चर आप देखते हो तो आपको यहाँ पे single seated, double seated, triple seated, four seated ऐसे जो रूम्स है वो देखने को मिलेंगे। डबल सीटेड मतलब एक रूम में दो जन रहेंगे, ट्रिपल में एक रूम में तीन ऐसा, ठीक है। तो आप वहाँ पे जाके देख सकते हो कि ओवरऑल रूम्स वगैरह कैसे, तब डिसीजन ले सकते हो, नहीं तो पीजीज के लिए भी जा सकते हो। काफ़ी सारे लोग ऐसे होंगे जो कि नागपुर से बाहर रहते होंगे एंड यहाँ पे एडमिशन लेना चाहते होंगे। तो जो सिंगल सीटेड रूम है बॉयज़ हॉस्टल के लिए उसका सिक्सटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ यहाँ पे फ़ीस है। डबल सीटेड का फिफ्टी फाइव थाउजेंड है एंड फिर मेस का फ़ीस अलग यहाँ पे रहेगा, ठीक है। तो ओवरऑल अच्छा खासा यहाँ पे फ़ीस जो है वो हॉस्टल का लगेगा। हॉस्टल के बारे में जानने के लिए और भी डिटेल में इनके वेबसाइट पे या फिर कांटेक्ट कर लेना कॉलेज में, आपको और भी डिटेल में जो चीज़ है वो पता चल जाएगी। एंड एक बार हॉस्टल पहले विजिट कर लेना, देख लेना कि ओवरऑल कैसा है एंड उसके बाद डिसीजन लेना, ठीक है। तो आपको फ़ायदा होगा। वही अगर वर्डिक्ट दूँ गाइस मेरा फाइनल, तो देखो ओवरऑल ये जो कॉलेज है वो बहुत बढ़िया कॉलेज माना जाता है। मैं जब इस कॉलेज के कैंपस में गया था तो मुझे तो कैंपस बहुत अच्छा लगा था, अच्छा खासा कैंपस है, इंफ्रास्ट्रक्चर भी बहुत अच्छा है, प्लेसमेंट्स आपको इस कॉलेज में जो है वो बहुत बढ़िया मिल जाएंगे। कॉलेज का is one of the best माना जाता है पूरे नागपुर में। कट ऑफ जो है वो थोड़े हाई है, तो अगर आपको अच्छे परसेंटाइल है तो फिर कॉलेज मिल सकता है, नहीं तो फिर प्रॉब्लम हो सकता है, ब्रांच में कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ सकता है। गुड ऑप्शन फॉर इंजीनियरिंग, ठीक है। अगर आप इंजीनियरिंग करना चाहते हो, अगर आप नागपुर से ही हो, नागपुर में ही करना चाहते हो इंजीनियरिंग, तो one of the best option है। अगर आप बाहर से हो, ये कॉलेज के लिए जाना चाहते हो, यहाँ पे आपको सी एस I T या फिर ऐसी कोई ब्रांच मिल रही है, तो ज़रूर गाइस इस कॉलेज के लिए आप जा सकते हो। प्लेसमेंट भी अच्छा है। साथ ही में इस कॉलेज में जो एक्टिविटीज़, अदर एक्टिविटीज़ भी होती है, कॉलेज काफ़ी सारे अलग अलग इवेंट्स में पार्टिसिपेट करता है, जो कि आपको देखने को मिलेगा इनके वेबसाइट पे या फिर इनके ऑफिशियल हैंडल्स पे। तो काफ़ी सारे कॉम्पिटिशन्स वगैरह में भी यहाँ पे जो है वो स्टूडेंट्स को सपोर्ट वगैरह किया जाता है, जो कि अच्छी बात है। इवेंट्स भी अच्छे होते हैं यहाँ पे। तो ओवरऑल कॉलेज बहुत बढ़िया है, कैंपस सारी चीज़ें सॉर्ट आउट है, तो ज़रूर इस कॉलेज के लिए जो है वो जा सकते हो। एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है अगर आप इंजीनियरिंग करना चाहते हो तो। बस एक चीज़ है कि फ़ीस का थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है, जो कि ओपन स्टूडेंट्स के रहेंगे, तो अगर फ़ीस वगैरह का प्रॉब्लम नहीं है तो ज़रूर गाइस इस कॉलेज के लिए जो है वो आप जा सकते हो, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही गाइस, होप सो आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आने वाली वीडियोस में आपको कौन से कॉलेजेस का रिव्यू देखना है वो ज़रूर कमेंट्स में बताना, उनके ऊपर भी जल्दी जो वीडियो है वो मैं अपलोड कर दूंगा। तो मिलते हैं ऐसी और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब जरूर से कर लेना ताकि आपको सारे जो अपडेट्स है वो मिलते रहे।